हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल chain sir में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके जो सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ्स का जो चैप्टर फर्स्ट है the constitutions and need for laws का ये जो सेकंड पार्ट है, जहां पर हम जो लीगलिटी ऑफ लॉज एंड आपके जो लॉज एंड जो डिसेंट्स है उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो मेरे साथ इस पूरे वीडियो में बने रहिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इससे पहले आपने जो प्रीवियस वीडियो है वहाँ पर क्या देखा, सो वहाँ पर हमने जाना था कि जो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या चीज़ होता है, साथ ही साथ जो हम इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके बारे में हमने स्टडी किया। अब जो हमारे लिए लॉज है वो क्यों जरूरी है, तो हमने the need for laws है वो हमने जाना। साथ ही साथ हमने जो कॉन्स्टिट्यूशन है और जो रूल ऑफ लॉ है हमने उसके बारे में स्टडी किया और डिफरेंट जो एक जो इंट्रोड्यूस किए गए हैं उसके बारे में हमने भी बेहतर स्टडी किया। आपने अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है सो इस लिंक पर आप क्लिक कीजिए, पहले फर्स्ट पार्ट देखिए, देन आप सेकंड पार्ट्स में आइए और अपने जितने भी जो कंप्लीट जो डाउट्स है उसको क्लियर कर लीजिए। तो चलिए बेटा, हम जो इस पार्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको क्या मिलता है, सो वहां पर मिलता है कि जो लीगलिटी ऑफ लॉज है, यानी जो हम बात करें कोई भी जो लॉज है वो क्रिएट किए गए तो वो जो लीगल है कि कई जो हम इलीगल वर्क की बात करते हैं, सो वो क्या है लीगल और इलीगल, यानी कुछ जो चीज़ें हैं वो सही होता है और कुछ जो चीज़ें गलत है। सही या गलत की फ़र्क की बात किया जाए कि वो प्रूफ है। सो, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन से हम बात करें सो वो जो ultimate source of power, power का जो मेन जो सोर्स है, अल्टीमेट जो सोर्स है वो क्या है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है। कॉन्स्टिट्यूशन से बड़ा कंट्री में कुछ भी नहीं है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो प्रेसिडेंट क्यों ना हो, या फिर वो कोई सुप्रीम कोर्ट ही क्यों ना हो, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन से बड़ा कुछ भी नहीं है। सो, जो लॉज जो कंटेन किए गए हैं हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशंस में, उसको क्या कहेंगे कि वो जो एक बंड बंड हमारे जो एवरी जो सिटीजन है उसको जो बाइंडिंग का काम किया, उसके बांध के रखने का काम किया गया है। और वो जो है सैक्रोसैंट्स की बात किया जाता है कि जो उसको वो एक जो पुण्य, एक पवित्र माना गया, होली जो हम बात करें हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको माना जाता है। देन जो इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या करता है, provided for an independent and powerful judiciary जो सिस्टम्स है, जो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए कि जो डिफेंडिंग करता है जो राइट्स है, जो कॉमन जो मेन के जो राइट्स हैं उनको जो डिफेंड करने के लिए जो गवर्नमेंट है वो अपना पावर का मिसयूज ना करे। सो उसके लिए हमारे पास जो इंडिपेंडेंट जो जुडिशरी जो सिस्टम्स है वो दिया गया है। जैसे जैसे अभी आपने जो हमारा यहाँ जो जो सिस्टम जो क्राइसिस जो चल रहा है, कोरोना का जो क्राइसिस है, सो उसको कई बार जो सुप्रीम कोर्ट ने कई ऐसे जो केसेस है, जैसे अभी बीच में हमने ऑक्सीजन के जो सप्लाई है उस पर बहुत ज़्यादा क्रिटिकल जो कंडीशंस आ गया था, वेंटिलेटर से रिलेटेड, कोरोना से रिलेटेड जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज है, जो वैक्सीनेशन की जो पॉलिसीज है, तो उसको क्रिटिसाइज करते हुए जो हमारे जो गवर्नमेंट को भी एडवाइस देने का जो काम है हमारा जो जुडिशियल जो सिस्टम्स है, हमारे जो सुप्रीम कोर्ट है उसने किया था। तो ये सब चीज़ें उसने किस, किस कारण से किया, तो जो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसी के थ्रू, उसी के जो पावर है उसमें जो पावर है वो सुप्रीम कोर्ट को दिया गया है, उन्हीं के थ्रू ये जो हमारे जो गवर्नमेंट है उसको भी एडवाइस देने का काम जो है हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है वो करता है। सो लीगलिटी जो है यहाँ पर it is entrusted with the job of upholding the legality of the constitutions. If a law is enacted against the principle of constitutions, then the judiciary has the right to declare it nil and abolish void. यानी इसको अवैध कर देना है, जिसके हम बात करते हैं अबोलिश, उसको खत्म कर देना, फिनिश कर देना। यानी कोई ऐसा जो कॉन्स्टिट्यूशन है कि अगेंस्ट में गवर्नमेंट के द्वारा कोई एक्ट इंट्रोड्यूस कर दिया गया, कोई लॉ पास आउट कर दिया गया, तो उनको अबोलिश कर, अबोलिश करने का जो वर्क है, काम है, पावर है, वो हमारे जुडिशरी के पास है। तो ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट्स है, हम तो गवर्नमेंट्स में हमारे पास पावर है तो हम कुछ भी चीज़ें कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट्स के पास भी कॉन्स्टिट्यूशंस के अकॉर्डिंग टू कोई भी जो वर्क है वो कर सकते हैं, अदरवाइज उनके पास भी पावर नहीं है कि वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस के अगेंस्ट जा सके। जैसे आप अपने घरों में अभी कैद हैं, आप बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, आपके घर में भी कोई रूल्स रेगुलेशन होता है, आपके मम्मी हैं, आपके पापाज हैं, आपके ग्रैंड मदर्स हैं, आपके ग्रैंड फादर्स हैं, सो उनके रूल्स और रेगुलेशंस के अगेंस्ट आप भी नहीं जा सकते। आप अगर रूल्स है वहाँ पर बना हुआ है उसके अगेंस्ट आप गए तो आपको पता है बेटा कि आपका क्या होने वाला है। सो कंट्री में भी वैसा है कि हमारे यहाँ जो एक कॉन्स्टिट्यूशंस है उसमें जो रूल्स है, लॉज है बनाए गए हैं, उनके अकॉर्डिंग टू हमारा जो गवर्नमेंट्स है वो भी कुछ नहीं कर सकता है। देन अब यहाँ पर आता है कि जो जुडिशरी है उसके पास क्या पावर है, तो उसके पास जो पावर है कि वो जो लॉस को ब्रेक करने वाले हैं उसको पनिश करने का भी पावर है, वो हमारे किन के पास है, हमारे जुडिशरी के पास है। सो, हम कंक्लूजन्स में ये कह सकते हैं कि जो हमारा जो it can be said that we need a constitutions, हमें कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत क्यों है, तो हम कंक्लूजन में ये कह सकते हैं कि जो फर्स्ट क्या है कि express the self determination of the citizen, यानी जो कोई जो पर्सन है उसका जो सेल्फ डिटर्मिनेशन है उसको एक्सप्रेस करने के लिए, उसको दिखाने के लिए हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो जरूरी है, नेसेसरी है। देन सेकंड आता है कि it embodies the civil rights of the people. It is an incarnation of the spirit, the hopes, the beliefs, the expectations and the wishes of the people. यानी पर्टिकुलर हम इसमें ये जो चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं कि जो ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो कहीं ना कहीं जो लोगों के जो उनकी जो स्पिरिट है, साथ ही साथ उनके जो होप बिलीफ्स है, सो लोगों के जो विशेष है उसको बनाकर उसको यानी कंप्लीट जो किसी कंट्री के जो डेवलपमेंट्स के लिए जो वहाँ के जो सिटीजन को जो चाहिए तो वो कौन प्रोवाइड करता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशंस। देन थर्ड जो पॉइंट्स आता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशंस है वो इस्टेब्लिश करता है, क्या करता है, the legal framework for democracy. वो ये जो है डेमोक्रेसी के लिए एक जो लीगल जो फ्रेमवर्क है, जो प्रॉपर जो सिस्टम्स है वो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशंस है वो एक फ्रेमवर्क जो है डेमोक्रेसी के लिए प्रोवाइड्स करता है, तैयार करता है। सो, ये आपके क्या हुए, legality of laws. Then next आता है आपकी कि जो लॉज एंड डिसेंट्स। यहाँ पर जो बेटा केस स्टडी में आपका जो एक जो आपका जो ड्वेरी जो प्रोहिबिटन एक्ट्स है वो आपको बताया गया कि जो दहेज प्रथा की हम बात करते हैं, यानी जो दहेज लिया जाता है, दिया जा दिया जाता है, सो, ये कहीं ना कहीं जो डॉरी जो सिस्टम्स है वो एक जो सोशल जो एविल है, जो एक जो सामाजिक जो कुप्रथा की हम बात करें, यानी जो सामाजिक जो बुराइयां हैं उसका एक बहुत बड़ा जो एग्जाम्पल है ये जो हमारा जो डायरी जो सिस्टम्स है वो है। डायरी सिस्टम में क्या होता है कि जो दहेज प्रथा की हम बात करें उसको जो इसको कहा जाता है, सो जो जब किसी जो गर्ल्स का जो मैरिज होता है तो उनके जो फादर्स हैं, उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, उनके द्वारा जो दूल्हा है उनको जो क्या प्रोवाइड किया जाता है, ड्वेरी प्रोवाइड किया जाता है, यानी उनको दहेज दिया जाता है, चाहे चाहे वो इन कैश हो, लैंड्स प्रॉपर्टी के रूप में हो, या फिर आपके जो डिफरेंट जो फोर व्हीलर्स, टू व्हीलर्स, या फिर जो भी जो गिफ्टेड जो आइटम्स है। सो कहीं कहीं पर कई जो पर्टिकुलर जो सेक्शंस है वहाँ पर ये जो नॉर्मली वो गिफ्ट के रूप में होता है, बट कई ऐसे जो सोसाइटी में हमारे जो बुराइयाँ हैं जो कहीं ना कहीं ये जो डायरी है उसको वो अपने जो डिमांड्स के रूप में वो पूरा करवाते हैं। सो, ये जो कहीं ना कहीं जो डेयरी जो सिस्टम्स है, यहाँ पर एक जो आपका एक जो एग्जांपल जो दिया गया है कि जो ये जो 1996 में जो गवर्नमेंट्स है, सॉरी 1961 में जो गवर्नमेंट के द्वारा जो डेयरी जो प्रोहिबिशन एक्ट्स है वो पास आउट किया गया था, और जो डेयरी है उसको बैन करने का जो काम है वो गवर्नमेंट्स के द्वारा ये एक्ट के थ्रू कहा गया, बट कहीं ना कहीं ये जो कंटिन्यू अभी भी हमारी जो सोसाइटी है लोगों के जो कस्टम्स में अभी भी अवेलेबल है। यहाँ पर एक जो स्टोरी बताया गया है कि read this real life story about a girls who said no to dowry.
यानी 2003 की बात है जहाँ पर नेहा जो शर्मा था वो कहीं ना कहीं उसकी जो मैरिज है मुन-, मुन-, मुनीष जो दलाल है उनके साथ क्या हुआ था, तय हुआ था। बट जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर थी जो कौन, निशा, और वो जो है दिल्ली में एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के रूप में थी। अब उसके जो कहीं ना कहीं, आ, मुनीष दलाल के साथ जो उनका रिश्ता तय हुआ तो वो जो ड्वेरी की जो बात हुई तो कहीं ना कहीं आपस में जो दोनों के बीच समझौता हुआ, कुछ जो अमाउंट्स है वो फिक्स हो गया था। बट बाद में ही जो कुछ जो ऐसी जो चीज़ें हुई कि उसका जो डिमांड्स है वो पूरा नहीं हुआ तो वो जो है शादी से मना कर देते हैं। बट यहाँ पर जो निशा है वो स्ट्रांगली खड़ी रहती है और वो उनके अगेंस्ट कंप्लेन कर देते हैं, पुलिस आता है उनको अरेस्ट करके ले जाता है। उनको क्या होता है, टेन ईयर्स का जो जेल है वो हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो इमेज जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है तो कहीं ना कहीं ये जो निशा शर्मा या फिर और बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स है आपको टाइम टाइम में आपको सोशल मीडियाज़ में, आपको न्यूज़ चैनल्स में, आपको जो मूवी सीरियल्स है वहाँ पर भी ये जो प्रॉपर जो सिस्टम्स है आपको दिखाई देते हैं, आप इससे वेल नॉलेज आपको है। सो बेटा ये आपका जो ड्वेरी जो सिस्ट प्रोहिबिशन एक्ट है उससे रिलेटेड या फिर आपका जो केस हिस्ट्री। देन नेक्स्ट जो आपका पॉइंट्स आता है कि laws and dissent. Laws and dissents की हम बात करें सो इसमें क्या होता है कि what whatever there are laws there is a bound to be dissent और अपोजिशन टू इट। मीन्स जनरली यहाँ पर कहा गया कि कोई जो लॉज है वो इनेक्ट किया गया, कोई लॉज पास आउट हुआ या फिर कोई लॉज जो कानून है वो पारित हुआ, सो क्या हम उसके अगेंस्ट हो सकते हैं या फिर उसके अपोजिशन में हम कुछ बातें कह सकते हैं, या फिर गवर्नमेंट्स के द्वारा कुछ जो चीज़ें पास आउट कर दिया गया तो सिटीजन्स के लिए वो मानना जरूरी है। सो इसके एग्जांपल बताया गया कि if a laws goes against the interest of group of people then that groups will protest to express its dissatisfactions. Means कोई भी जो लॉज है वो इनेक्ट किया गया है ना, बट यहाँ पर क्या होता है बेटा कि वो जो ग्रुप ऑफ इंटरेस्ट पीपल्स, बहुत सारे जो सोसाइटी के जो पीपल्स हैं, आ, पूरे जो कम्युनिटी वाले हैं, तो वो उनके अगेंस्ट है। पहले हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उसके अगेंस्ट बना था और कुछ जो नया चीज जो चीज़ इंक्लूड कर दिया तो वो जो है उसके अगेंस्ट हो रहा है। तो ऐसे समय में, ऐसे जो सिचुएशंस में जो पीपल्स है वो डिससेटिस्फैक्शन दिखाते हुए वो क्या कर सकता है, सो वो पीसफुल मार्चेस कर सकता है, नॉन कोऑपरेशन जो मोमेंट्स है वो कर सकता है, वायलेंट जो प्रोटेस्ट है वो जनरली नॉन वायलेंट जो प्रोटेस्ट है वो कर सकते हैं। वायलेंट नहीं होना है ना, कहीं पर आपको तोड़फोड़, मारपीट, दंगे फसाद नहीं करने हैं। देन स्ट्राइक्स, आप हड़ताल कर सकते हैं।
Sometimes government, government are forced to abolish or modify the law due to such protest. So बहुत समय क्या होता है कि जो गवर्नमेंट्स को इसके कारण से उसको चेंज करना पड़, जैसे आपका एग्जांपल, करंट एग्जांपल हम ले सकते हैं कि जो अभी जो फॉर्मर जो प्रोटेस्ट जो कुछ समय पहले चल रहा था और अभी भी कंटिन्यू चल रहा है। सो फॉर्मर्स जो लॉज जो है वो एक्ट जो इंट्रोड्यूस किया गया था उसके अगेंस्ट में है और वो चाहते थे कि कहीं ना कहीं कुछ जो चीज़ें हैं उसको दूर किया जाए या फिर कुछ जो चीज़ें हैं उसमें से हटाया जाए। सो ये जो प्रोटेस्ट है वो पहले भी चल रहा था और अभी भी कुछ जो लोग हैं वो अभी भी वो प्रोटेस्ट हैं वो कर रहे हैं। सो ये जो डिसेंट्स की हम बात करते हैं, सो कहीं ना कहीं अगर आप जो हैं उसके अगेंस्ट, जो सोसाइटी के अगेंस्ट है, कुछ पर्टिकुलर कोई जो लोगों का जो ग्रुप है, समूह, उसके अगेंस्ट नहीं, पूरे जो एक जो कम्युनिटीज़ हैं जिसमें बहुत सारे जो, अ, नंबर ऑफ पीपल्स है जो इफेक्टेड हो रहे हैं, सो इस सिचुएशंस में वो जो एक्ट है उसको या तो उसमें क्या करिए मॉडिफिकेशन किया जा सकता है या फिर उसको एबोलिश किया जा सकता है। अब इसी से रिलेटेड बेटा एक जो केस स्टडी है यहाँ पर दिया हुआ है कि लॉज एंड डिसेंट्स, एक जो आपका जो डिसेंट है वो आपका हमारा किस टाइम पीरियड्स का है, तो ब्रिटिश पीरियड का है। ब्रिटिश रूल्स की बात करें जहाँ पर फ्रीडम फाइटर्स है वो वेरियस जो प्रोटेस्ट जो बहुत सारे जो उस टाइम पीरियड्स में, तो बेटा आपने हिस्ट्री में आपने देखा, स्टडी भी किया होगा, जब इतने सारे लॉ जो लॉज है ब्रिटिश के द्वारा जो इंट्रोड्यूस किए गए थे वो कहीं ना कहीं अधिकांश जो लॉज है वो इंडियंस के अगेंस्ट में ही थे और हमारे जो प्रोटेस्टर है, इंडियन जो लीडर्स है, उनके द्वारा बहुत सारे जो डिसेंट्स है, बहुत सारे जो स्ट्राइक्स है, आंदोलन है, नॉन वायलेंस रूप से उनके द्वारा किया गया, जिसमें आप बहुत सारे जो उस समय के जो लीडर्स हैं उसको आप जानते हैं, जिसमें आप भगत सिंह, आ, उनके द्वारा जो प्रोटेस्ट किया गया पब्लिक सेफ्टी ऑर्डिनेंस है उसके बिल्स के अगेंस्ट में, और उसने बम जो है लाहौर लेजिस्लेटिव असेंबली के बाहर जो है उसने बम ब्लास्ट कर दिया था, पम्पलेट्स फेंक दिए थे ब्रिटिश गवर्नमेंट्स के अगेंस्ट। देन महात्मा गांधी के द्वारा भी बहुत सारे जो नॉन वायलेंस जो प्रोटेस्ट है, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट्स स्टार्ट किया गया था, सत्याग्रह स्टार्ट किया गया था। आपके जो दांडी जो मार्च है वो भी एक एग्जाम्पल है, जो आपके जो सॉल्ट लॉ को ब्रोक करने के लिए ये जो आपका जो दांडी मार्च है वो स्टार्ट किया था महात्मा गांधी के द्वारा, जो कहाँ से स्टार्ट हुआ था, सो वो जो साबरमती आश्रम से दांडी नामक जो कोस्टल जो बेल्ट है गुजरात में, वहाँ पर जो सॉल्ट लॉ को ब्लैक ब्रोक करने के लिए ये जो मार्च है गांधी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। सो हैंडफुल लॉ उसने पिक किया और जो ये जो आपका शॉर्ट लॉ को उसने ब्रेक किया। सो, ये जो बहुत सारे एग्जांपल्स हैं आपको अभी के जो करंट एग्जांपल्स मैंने आपके जो फॉर्मर जो प्रोटेस्ट है उसका मैंने अभी करंट एग्जांपल दिया। आप जो सो, आपके सोशल मीडिया पे आप सर्च करेंगे, यूट्यूब में आपको सर्च करेंगे बेटा, तो उससे रिलेटेड और बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। देन नेक्स्ट जो आता है कि जो when people dissent save a rain forest, यहाँ पर एक और एग्जाम्पल है जो आपका जो रेन फॉरेस्ट, जो आपका हमारा जो साइलेंट वैली जो, जो केरला का जो वेस्टर्न जो घाट्स है वहाँ पर लोकेटेड है। सो ये जो साइलेंट वैली था जिसको हम नंबर ऑफ जो एनिमल्स, बर्ड्स, रेयर जो प्लांट्स हैं आ, वो यहाँ पर अवेलेबल थे, जो ग्रेट हॉर्न इंडियन हॉर्नबिल था, नीलगिरी जो तैर थे, सो ये कहीं ना कहीं वहाँ पर अवेलेबल थे। तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो एक जो रेन फॉरेस्ट को सेव करने के लिए एक जो मोमेंट्स है वो स्टार्ट किया गया था। और जो गवर्नमेंट के जो पॉलिसीज़ हैं, जो एक्ट इंट्रोड्यूस किया गया था, लॉ जो इंट्रोड्यूस किया गया था, उसके अगेंस्ट उसके द्वारा जो डिससेटिस्फैक्शन है वो यहाँ पर दिखाया गया था। सो ये कब की बात है? तो ये जो है 1973 की बात है, जो केरला स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के द्वारा एक जो मल्टीपर्पज़ जो डैम जो है बिल्ड करने का जो प्रयास है, वो प्रोजेक्ट है वो पास आउट किया गया था। कहाँ पर? तो ये जो कुंती पूजा जो रिवर्स है वहाँ पर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट किया गया था। सो ये जो रिजर्वेशन रिजर्वर जो फॉर्म है, जो डैम जो है फॉर्मेशन किया जाएगा। सो जो साइलेंट वैली के जो पीछे जो कैचमेंट एरिया था, यानी यहाँ से उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा, तो इसका जो पीछे वाला एरिया था यहाँ पर कहीं ना कहीं फ्लड आने के जो चांसेस थे और वो जो एरिया है वो किससे, वाटर से पूरा तरीके से कवर हो जाता। सो, वहाँ के जो एनजीओ थे, जो जिसमें मेन जो स्कूल जो टीचर था, एक जो स्कूल जो टीचर्स थे, जो केरला सशस्त्र साहित्य परिषद जिसको के एस एस पी कहा जाता है, तो उनके द्वारा जो पब्लिक ओपिनियन किया गया और पब्लिक जो ओपिनियन जो है रोज आउट किया गया कि जो हमें जो साइलेंट वैली है उसको सेव करना है। सो उनके द्वारा लेटर जो है राइटिंग किया गया, आर्टिकल जो है प्रेस में छपाए गए, पब्लिक जो डिबेट्स हुआ, न्यूज़ चैनल्स में टेलीकास्ट किए गए और वेरियस जो साइंटिफिक जो स्टडीज़ किया गया कि कहीं ना कहीं ये जो हाइडल जो प्रोडक्ट्स के लिए जो कंस्ट्रक्शन किया जाएगा, सो उससे जो ये कहीं ना कहीं जो साइलेंट वैली है वो जो परमानेंट डैमेज हो जाएगा और वहाँ का जो इकोसिस्टम्स है वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से फिनिश हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। सो उसके लिए वहाँ पर एंटी जो डैम मोमेंट्स है वो स्टार्ट हुआ और जो डिफरेंट जो स्कूल कॉलेजेस हैं वहाँ के जो लोकल जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं वो इस इस जो प्रोजेक्ट से और क्या होते गए, इस जो मोमेंट्स में ज्वाइन होते गए और कहीं ना कहीं जो मास जो मोमेंट्स के रूप में ये जो मोमेंट्स है, ये जो आंदोलन है वो स्टार्ट हो गया। बट गवर्नमेंट्स के द्वारा या फिर जो वो जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के द्वारा भी जो बहुत सारे जो प्रयास किए गए लोगों को बताने का कि ये जो प्रोडक्ट प्रोजेक्ट से क्या फ़ायदे होने वाले हैं, उसके जो फेवर्स में बातें बताने गए कि लोगों को क्या मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, वहाँ पर जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होगा, इको टूरिज्म है वहाँ पर डेवलप हो पाएगा। सो लोगों को वो बताने का, समझाने का प्रयास किया गया। बट आफ्टर बहुत सारे जो उसके जो प्रॉफिट्स या फिर लॉसेस की बात हुआ कि क्या फ़ायदे, क्या लाभ हो सकते हैं, क्या नुकसान हो सकते हैं। सो फाइनली ये जो डिसाइड करने के बाद, प्रॉपर एग्जामिन करने के बाद गवर्नमेंट्स को ये डिसाइड करना पड़ा कि ये जो प्रोजेक्ट को अबेंडेंड किया जाए और बाद में जो ये जो साइलेंट वैली है उसको डिक्लेयर करके जो नेशनल पार्क है 1985 में उसको डिक्लेयर कर दिया गया। और कहीं ना कहीं जो ये जो साइलेंट वैली है वहाँ के जो इकोसिस्टम, वहाँ के जो एनिमल्स है, वहाँ के जो प्लांट्स लाइफ है उनको सेव किया गया। सो कहीं ना कहीं ये जो एक बेस्ट एग्जांपल है कि जो पीपल्स का जो पावर जो डेमोक्रेसी में होता है वो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ है उस पर भी क्वेश्चंस कर सकते हैं। सो, ये बेटा आपका जो कंप्लीट जो चैप्टर आपका यहाँ पर फिनिश होता है, जो आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड है, ये आपके किसी भी जो पब्लिकेशंस है उसके लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एनसीईआरटी या फिर अदर पब्लिकेशंस के लिए आप देखिए तो उसके लिए भी आप इसको रेफरेंस के रूप में आप इस लेक्चर को ले सकते हैं। सो, बेटा अगर इस चैप्टर से आपके एक्सरसाइज से रिलेटेड मैंने आपके क्वेश्चन आंसर ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर दिए, उसके लिंक यहाँ पर कंटिन्यू आपको दिखाई दे रहे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक हो गया, साथ ही साथ आपके जो इन स्क्रीन है वहाँ पर भी आपको इसके जो लिंक्स है वो आपको प्रोवाइड हो जाएंगे। आप जो है यहाँ पर क्लिक करके वीडियोस को देख भी सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके कुछ डाउट्स है, कुछ कमेंट्स है, कुछ सजेस्ट करना है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाइए और वहाँ पर कमेंट्स कीजिए। वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे इस लोगों को क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। So okay, thank you.